Hello Friends, आज मैं आप सभी को मेडिकल फील्ड के कुछ ऐसे 10 कोर्सेज बताऊंगा जो आप without NEET एंट्रेंस एग्जाम कर सकते हो और अच्छी खासी सैलरी भी ले सकते हो। तो चलो इन कोर्सेज के बारे में जान लेते हैं। तो टेंथ नंबर पर है नर्सिंग। दोस्तों नर्सिंग एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कोर्स है जो PCB के बहुत सारे स्टूडेंट्स करते हैं। इस कोर्स को करने के लिए नीट की एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी नहीं है। इस कोर्स को कर लेने के बाद आप हर महीने के बीस हजार रुपए से लेके पचास हजार रुपए तक की सैलरी ले सकते हो। इस टॉपिक पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नाइन्थ नंबर पर है फार्मासिस्ट। दोस्तों फार्मासिस्ट बनने के लिए आपको नीट की एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी नहीं है। ये कोर्स कर लेने के बाद आप हर महीना पैंतीस हजार रुपए से लेके साठ हजार रुपए तक की सैलरी बड़ी आसानी से ले सकते हो और चाहे तो फ्यूचर में आप अपना मेडिकल स्टोर भी ओपन कर सकते हो। इस टॉपिक पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आठवें नंबर पर है फूड टेक्नोलॉजिस्ट। दोस्तों फूड टेक्नोलॉजिस्ट बनने के लिए आप बीएससी फूड टेक्नोलॉजी या फिर बीई इन फूड टेक्नोलॉजी का कोर्स कर सकते हो। इस कोर्स को करने के लिए आपको नीट की एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी नहीं है। ये कोर्स कर लेने के बाद आप बड़ी आसानी से पैंतीस हजार रुपए से लेके साठ हजार रुपए तक की salary as a food technologist ले सकते हो। सातवें नंबर पर है साइकोलॉजिस्ट। दोस्तों एक बेस्ट साइकोलॉजिस्ट बनने के लिए आपको पहले बीएससी इन साइकोलॉजी का कोर्स करना पड़ेगा, उसके बाद आपको एमएससी इन साइकोलॉजी का कोर्स करना पड़ेगा। अगर आप एमएससी का कोर्स कर लेते हो तो दोस्तों आपको पर मंथ साठ हजार रुपए से लेके अस्सी हजार रुपए तक की सैलरी दी जाएगी। और दोस्तों इस कोर्स को करने के लिए नीट कंपलसरी नहीं है। सिक्स्थ नंबर पर है बायोमेडिकल इंजीनियर। दोस्तों PCB का स्टूडेंट अगर इंजीनियर बनना चाहे तो दोस्तों वो बायोमेडिकल इंजीनियर बन सकता है। और दोस्तों बायोमेडिकल इंजीनियर बनने के लिए आपको ना ही जे डबल ई देने की जरूरत है और ना ही नीट की एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत है। आपको ट्वेल्थ के बेसिस पर बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के लिए एडमिशन मिल जाता है। इस कोर्स को कर लेने के बाद आप हर महीना सत्तर हजार रुपए से लेके अस्सी हजार रुपए तक की सैलरी ले सकते हो। और बहुत सारे PCB या फिर पीसीएमबी सब्जेक्ट लेने वाले स्टूडेंट ट्वेल्थ के बाद बायोमेडिकल इंजीनियर बनने के लिए जाते हैं। मैंने इस टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। पांचवें नंबर पर है माइक्रोबायोलॉजिस्ट। दोस्तों माइक्रोबायोलॉजिस्ट बहुत सारे स्टूडेंट्स की पहली पसंद होता है। आपको इस कोर्स को करने के लिए नीट की एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी नहीं है। इस कोर्स को कर लेने के बाद आप सत्तर हजार रुपए से लेके अस्सी हजार रुपए तक की सैलरी एज अ माइक्रोबायोलॉजिस्ट ले सकते हो। और आपको ये सैलरी तभी मिलेगी जब आप बीएससी इन माइक्रोबायोलॉजी का कोर्स कर लेने के बाद एमएससी इन माइक्रोबायोलॉजी का कोर्स करते हो।
फोर्थ नंबर पर है जेनेटिक इंजीनियर। दोस्तों PCB के बहुत सारे स्टूडेंट जेनेटिक इंजीनियरिंग में अपना करियर बनाना चाहते हैं। इस कोर्स को करने के लिए आपको नीट की एंट्रेंस एग्जाम देना जरूरी नहीं है। जेनेटिक इंजीनियर बन जाने के बाद आपको हर महीना अस्सी हजार रुपए से लेके नब्बे हजार रुपए तक की सैलरी पर मंथ दी जाएगी, लेकिन तभी जब आपके पास एमएससी इन जेनेटिक्स की डिग्री होगी। मतलब बीएससी इन जेनेटिक्स कर लेने के बाद आपको एमएससी इन जेनेटिक्स करना होगा ज्यादा सैलरी के लिए। थर्ड नंबर पर है रेडियोलॉजी या फिर सिटी स्कैन टेक्नीशियन। दोस्तों इस कोर्स को थर्ड नंबर पर इसलिए रखा है क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कोर्स है और इस कोर्स को कर लेने के बाद आपको बड़ी आसानी से किसी भी बड़े हॉस्पिटल के अंदर बड़ी आसानी से जॉब मिल जाती है। इस कोर्स को कर लेने के लिए आपको only BSc medical imaging technology का कोर्स करना होता है। ये कोर्स आप ट्वेल्थ के बाद कर सकते हो। इस कोर्स को करने के लिए नीट की जरूरत नहीं है। ये कोर्स कर लेने के बाद आप पचास हजार रुपए से लेके नब्बे हजार रुपए तक की सैलरी बड़ी आसानी से ले सकते हो। यहाँ पर आपको एक्सरे, सिटी स्कैन या फिर एमआरआई स्कैन की बड़ी बड़ी मशीनों को हैंडल करने का या फिर ऑपरेट करने का काम दिया जाता है। टॉप नंबर सेकंड के पोजीशन पर है फिजियोथेरेपिस्ट। दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट काफी ज्यादा पॉपुलर कोर्स है। बहुत सारे PCB के स्टूडेंट इस कोर्स को करना चाहते हैं क्योंकि इस कोर्स की मार्केट में काफी ज्यादा डिमांड है। इस कोर्स को शॉर्ट फॉर्म में बीपीटी का कोर्स भी कहा जाता है। इस कोर्स को करने के लिए नीट की एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी नहीं है। कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप अपना खुद का क्लिनिक ओपन करके महीने के दो से तीन लाख रुपए तक की भी कमाई कर सकते हो या फिर किसी बड़े हॉस्पिटल के अंदर एज अ फिजियोथेरेपिस्ट के पोस्ट पर अस्सी हजार रुपए से लेके एक लाख रुपए तक की सैलरी बड़ी आसानी से ले सकते हो। इस कोर्स पर भी मैंने फुल डिटेल में वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसी तरीके से फर्स्ट नंबर पर है बायोटेक्नोलॉजिस्ट। दोस्तों बायोटेक्नोलॉजिस्ट बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कोर्स है, इसलिए मैंने इस कोर्स को मेरे इस लिस्ट में टॉप नंबर वन पर रखा है। दोस्तों बायोटेक्नोलॉजिस्ट बन जाने के बाद आपको बड़ी आसानी से अस्सी हजार रुपए से लेके एक लाख रुपए तक की सैलरी मिलेगी, लेकिन जब आपके पास एमएससी इन बायोटेक्नोलॉजी की डिग्री होगी। और दोस्तों बायोटेक्नोलॉजी का कोर्स करने के लिए नीट की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों ये है कुछ टॉप टेन मेडिकल फील्ड के पॉपुलर कोर्सेज जो आप without NEET एंट्रेंस एग्जाम कर सकते हो और अपनी एक स्टैंडर्ड लाइफ जी सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियो हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें।